सावन के पवित्र महीने का आज तीसरा सोमवार है बागवान शिव के पूजा और जलाबिशेक के लिए ये दिन बेहद खास होता है तीसरा सोमवार हरी हरात्मक होता है इसलिए इस दिन बागवान शिव के खास सिवलिंग की पूजा से बागवान शिव और विश्नु दोनों की क्रिपा बरस्ती है इतना ही नहीं भगवन भूले भक्तों की सभी मनों कामनाएं भी पूर्ण करते हैं इस बार सावन के तीसरे स्वमवार को कई अद्बूद सयोग भी है काशी के जो तीसा चर पंधित संजय उपादयाय ने बताए कि सावन का तीसरा स्वमवार सुगलपक में पढ़ रहा है इस दिन असलेशा नच्छत्र है और याईच नामक योग का निर्माड हो रहा है जो बेहद सुबकारी है इसके अलावा इस दिन स्वमें नामक योग भी बन रहा है जो इस सोमवार को और भी खास बनाता है पंधित संजय उपादयाय ने बताए कि सोमवा कि दोरान हमें उस पर बेल पत्र और तुलसी दोनों ही अरपन करना चाहिए इससे भगवान विश्नु और भगवान शिव दोनों के क्रिपा हमें प्राप्त होगी पर हम बिलो पत्र और तुलसी दोनों चीज अरपित करशकते हैं पहली बात दूसरी बात यह है कि सबसे बड़ा योगर कि असलेशा नच्छत्र है असलेशा मूल का नच्छत्र है तो अगर कोई व्यक्ति अपनी मूल शांती कराना चाहता है तो उसके लिए यह सुमार बहुत अच्छा होगा मूल शांती के दिन अगर वह जिसने अगर अपनी मूल शांती नहीं कराई है भूल गया है तो बात में अगर वह कराना चाहिए तो यह दिन उनके लिए जिसका असलेसा नच्छतर में जन्म हो असलेसा का मूल हो वही जो है इस दिन जो है रुद्राविशे कराएंगे तो उनक स्पर्दान करने वाले होंगे सुभता को प्रदान करने करने को इसे सुभता राप्त होगी देखे याई जियूक का शुरूआ जो है आपका सुर्वाद पहले एक दिन पहले हो जाएगा लेकिन समापन जो तीन बच करके पचीस मिनट के लगभग है और असलेशा जो है आपक नच्छत्रों की शांती जो है इस दिन विशेश रूप से की जा सकती है